So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं CLASS-10TH SOCIAL SCIENCE का MASS MEDIA IN 20TH CENTURY का फोर्थ वीडियो। स्टार्टिंग के तीन वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, जहां पर हमने किस तरीके से प्रिंटिंग मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किस तरीके से वर्क करती थी, ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर लिया था। अब जो अगला टॉपिक है वो है टेलीविजन। ठीक है। After the Second World War, a new medium of communication began to take place of radio. अभी हमने देखा था अभी तक के वीडियो में कि सबसे बेस्ट जो ट्रांसमिशन इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन करने का जो मीडियम था वो कौन सा था? रेडियो था। क्योंकि रेडियो में जो है हमें ट्रांसमिशन लाइनों की जरूरत नहीं पड़ती थी और बहुत ज्यादा लोगों तक एक साथ न्यूज जो है पहुंच जाता था। अलग-अलग प्रोग्राम उसमें होते थे, म्यूजिक होता था, एजुकेशन रिलेटेड होता था, न्यूज वगैरह सब मिल जाता था। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो है रेडियो का प्लेस किसने ले लिया? टेलीविजन ने जो है ले लिया। A Scottish engineer named John Logie Baird demonstrated this electronic audio-visual communication medium for the first time in the decade of 1920s. 1920s के डिकेड में सबसे पहली बार स्कॉटिश के जो है स्कॉटलैंड मतलब स्कॉटिश मतलब होता है स्कॉटलैंड, ठीक है, स्कॉटलैंड के एक इंजीनियर है जॉन लॉगी बेड, ठीक है, इन्होंने जो है इसको डेमोन्स्ट्रेट करके बताया कि किस तरीके से ऑडियो और वीडियो दोनों को एक साथ जो है ट्रांसमिट किया जा सकता है। It came to known as television और टीवी। इसी को बाद में टेलीविजन बोला गया या शॉर्ट में उसको टीवी बोला गया, ठीक है। This was a major invention in the field of broadcast communication like film, television too can be viewed by the lakh of people. अब ये इसमें क्या होता था, टेलीविजन में हम लोग एक साथ समाचार देख सकते थे, फिल्म देख सकते थे, इसके अलावा और भी अदर एक्टिविटीज जो है हम लोग इस टीवी के थ्रू जो है क्या कर सकते थे, म्यूजिक से रिलेटेड, इंटरटेनमेंट से रिलेटेड सारे वीडियोस जो है हम लोग देख सकते थे लाखों लोगों के द्वारा। But television is different from film. People can view television in their homes while doing their daily work like they used to listen to radio earlier. देखो टेलीविजन और जो फिल्म था उसमें डिफरेंट है। फिल्म आप अपने घर में उस समय नहीं देख सकते थे, आपको थिएटर जाना होता था। आज के डेट में तो फिलहाल अपने फोन में सब चीज देख सकते हो आप। उस समय की बात है, टेलीविजन अगर आपको देखना है तो आप घर बैठे आराम से देख सकते थे। अपना कोई डेली काम करते करते, खाना बनाते समय, सब्जी बनाते समय या कुछ और काम, कपड़े सिलते समय, कुछ और काम करते समय बड़े आराम से टीवी जो है देख सकते थे। फिल्म ऐसा नहीं था, फिल्म के लिए आपको एक पर्टिकुलर प्लेस में जाना होता था, जिस तरीके से रेडियो था। Radio and television thus become part of daily life of people. और इसी तरीके से जो रेडियो था और टेलीविजन था वो डेली लोगों का क्या हो गया, एक लाइफ का part. In fact soon began to dominate people's life with news, views and images. जिस तरीके से रेडियो लोगों पे डोमिनेट करता था एक समय पे, अब वही काम किसने करना चालू कर दिया, टेलीविजन ने।
रेडियो से तो सिर्फ़ हम लोग वॉइस सुन सकते थे, लेकिन टेलीविज़न से हम लोग वीडियो, ऑडियो, पिक्चर भी सब देख सकते थे। तो रेडियो के कंपैरिजन में ज़्यादा इंपैक्ट किसका होना था? ऑब्वियस सी बात है टेलीविज़न का ज़्यादा होना था। Surveys show that people in developing countries, developed countries like Britain and United States are enslaved by the television, watching it passing during their leisure time. देखो, जो कंट्री डेवलप्ड हो चुकी थी, जैसे ब्रिटेन हो गया, अमेरिका हो गया था, वहाँ के लोग जो थे वो टीवी के गुलाम हो चुके थे। टीवी के गुलाम मतलब जब भी उनको फ्री टाइम मिलता था, हमेशा वो क्या करते लगते थे, टीवी जो है हमेशा देखते रहते थे। जैसे आज के डेट में हम और आप फ़ोन पे लगे होते हैं, सिमिलरली वैसे वो लोग किस पर लगे होते थे, टीवी वगैरह देखने पर लगे होते थे। उन लोगों के इन, अ, क्या बोलते हैं, एंटरटेनमेंट का एक बहुत बड़ा ज़रिया था वो। On average, individuals in these countries, whether children below 4 year of age, retired people, spend 3 to 4 hours daily watching television. चाहे वो छोटे बच्चे हो, 3 से 4 साल के बच्चे हो या उनसे छोटे बच्चे हो, या रिटायर्ड कोई पर्सन है, चाहे कहीं भी किसी भी सर्विस से रिटायर हुआ हो या हाउस वाइफ हो या कोई भी हो, ऑन एन एवरेज हर दिन जो है वो वहाँ के लोग क्या करते थे, 3 से 4 घंटा, मतलब 4 घंटा डेली ऑन एन एवरेज क्या करते थे, अपना टाइम स्पेंड करते थे टीवी देखने में। Where earlier they used to go out to meet friends, go for the uh, stroll or uh, stroll or do some activities at home. जब टेलीविजन नहीं आया था तो इसी खाली समय में वो क्या करते थे, अपने दोस्तों से मिलते थे, कुछ नई-नई एक्टिविटीज घर में करते थे। अब वो सब बंद हो गए। अब सबके सब कहाँ आ गए, सब टीवी देखने पे लग गए। They now spend their time recline on their sofas watching TV. This change in the lifestyle has had two important repercussion. जहाँ पहले वो अपने रिलेटिव्स को ज़्यादा टाइम देते थे, अपने फैमिली वालों को ज़्यादा टाइम देते थे, अब धीरे-धीरे वो टाइम रिड्यूस होते होते गए। अब ये कहाँ पे जाने लगे, सोफा में बैठकर आराम से टीवी देखने लगे। ठीक है? जैसे हम लोग भी पहले छोटे-छोटे थे, तो हम लोग जो है दोस्तों के साथ ज़्यादा क्रिकेट वगैरह, कुछ गेम्स वगैरह खेलते थे। आज के डेट में जो बच्चे हैं, आप लोग खुद देखे होंगे कि वो हमेशा फ़ोन पे लगे रहते हैं, ज़्यादा अ, मतलब अ, फिजिकल एक्टिविटीज़ में जो है वो इन्वॉल्व नहीं होते हैं। First, where people would earlier discuss issue and the incidents, they now tend to see everything as entertainment. जहाँ पर पहले लोग जो होते थे किसी एक सीरियस टॉपिक पर डिस्कशन करते थे या किसी इशू पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते थे, लेकिन नहीं, आज के डेट में टीवी देखना उनके लिए एक एंटरटेनमेंट ही रह गया था, इसके अलावा nothing. People who read, who read newspaper and magazines are said to be more likely to think and discuss issue than people who view the same issue on the TV.
जो लोग समाचार पढ़ते थे, मैगजीन पढ़ते थे किसी टॉपिक को लेकर, उसी टॉपिक को अगर वो टीवी में देखते हैं तो उनके पास जो डिस्कशन करने के लिए ज़्यादा पॉइंट ऑफ़ व्यू नहीं होता है। ऑब्वियस सी बात है, जो न्यूज़पेपर पढ़ेगा उसमें इलेबोरेट तरीके से दिया रहेगा, मैगजीन में डिटेल से दिया रहेगा, टीवी में तो शॉर्ट में बताएँगे। मतलब एक तरीके से सोचने समझने की कैपेसिटी अब धीरे धीरे कम होने लगी। जब आप न्यूज़पेपर, बुक्स, मैगजीन वगैरह पढ़ते हो तो आपकी सोचने की कैपेसिटी बढ़ती है। वहीं पर अगर आप वीडियो देखते हो, सुनते हो तो आपकी सोचने की शक्ति थोड़ी लिमिटेड हो जाती है। Second, people now spend less time with each other because of TV viewing. एक तो इम्पैक्ट क्या हुआ, लोगों के थोड़ा डिस्कस करने का, सोचने समझने का तरीका कम हो गया। दूसरा, अब वो अपने घर के लोगों को जो है क्या करने लगे, कम टाइम जो है देने लगे। As a result, social interaction is becoming more limited while social relationship also being diluted. और इसी कारण से सोशल रिलेशनशिप का मतलब होता है अपने आसपास के रहने वाले लोगों के साथ, अपने घर में रहने वाले लोगों के साथ जो है उनका इंटरेक्शन कम होने लगा और उनका सोशल स्टेटस जो है बिल्कुल डाउन होने लगा। अब वो घर बैठे मस्त टीवी देखते रहते थे और कुछ बाहर के एक्टिविटीज में ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होते थे। एक कॉलम यहाँ पर दिया है कि टीवी और इलेक्शन का किस तरीके से रिश्ता है। बहुत इंपैक्ट रहे हैं। आप लोगों ने भी देखा होगा कि जैसे इंडिया में इलेक्शन आता है, चाहे किसी भी स्टेट में इलेक्शन हो या सेंट्रल का इलेक्शन हो, न्यूज़पेपर वाले दिन रात वही, जो टीवी वाले होते हैं, न्यूज़ चैनल वाले, दिन रात वही चीज चलाते हैं कि आज यहाँ पर ग्राउंड रिपोर्ट ये हुआ कि छत्तीसगढ़ की जनता किसको चुनना चाहती है या भिलाई की जनता किसको पसंद करती है। इस तरीके से बहुत सारे टाइटल के साथ बहुत सारे प्रोग्राम्स चलते हैं, आप लोगों ने देखा होगा। ठीक है, तो ये प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेटेड है। The first presidential debate to be broadcast on TV was between the presidential candidate Richard Nixon and the John F. Kennedy in US election in September 1960s. ये जो दो नाम है ना, Richard Nixon and John F Kennedy, ये यूएस के बहुत बड़े जो है प्रेसिडेंट थे उस समय के। ठीक है, ये जो टीवी में जो डिबेट जो स्टार्ट हुआ था ना, प्रेसिडेंशियल डिबेट, ये 1960 में स्टार्ट हुआ था, जब वहाँ पर दो कैंडिडेट थे प्रेसिडेंट के लिए, एक है रिचर्ड निक्सन और दूसरा जॉन एफ केनेडी। ठीक है, the debate had a viewership of around seven crore people. और ये जो डिबेट हुआ था ना दोनों प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स के बीच में, इसको उस समय लगभग लगभग सात करोड़ लोगों ने देखा था। उस समय की बात, 1960 की बात है, जब सबके घर में टीवी भी नहीं होता था, उस समय की बात है। और उस समय जो इलेक्शन है वो कैनेडी ने जो है इलेक्शन को क्या किया था, जीता था। और इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए थे, मतलब बहुत अच्छे एक प्रेसिडेंट थे, one of the best president. A survey conducted after the election revealed that those who had listened to the debate on radio felt that Nixon would emerge the victor, while those who watched the television debate felt opposite.
अब यहाँ पर देखो दिक्कत क्या हुआ, बाद में सर्वे से ये पता चला कि जिन्होंने रेडियो में जो है निक्सन, अब डिबेट होगा तो सब अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रखेंगे। जैसे निक्सन बोलेगा कि मैं प्रेसिडेंट बनूँगा तो अमेरिका के लोगों के लिए ये करूँगा, जॉन एफ कैनेडी बोलेगा कि मैं प्रेसिडेंट अगर जीत गया तो मैं आप लोगों के लिए ये करूँगा। इस तरीके से जो है दुनिया भर की बातें जो है डिबेट में होती है। तो बाद में सर्वे से ये पता चला कि जो है बात निक्सन जो है उनको जब रेडियो में सुना गया तो वो काफी अच्छे लग रहे थे, लेकिन वहीं पर अगर उनको टीवी के डिबेट में देखा गया तो वो क्या करने लगे, वो अपोजिट लगने लगे, वो उतने ज्यादा इंटरेक्टिव नहीं थे। कौन? रिचर्ड निक्सन। रेडियो पे ज्यादा अच्छे थे क्योंकि सिर्फ वॉइस आती है, लेकिन वीडियो में जब देखा गया टेलीविजन में तो कम पॉपुलर जो है हुए। The TV broadcast won the young and the charismatic Kennedy more votes than the tired and the haggard looking but more experienced Nixon. और इसी वजह से वहाँ के लोगों ने जॉन एफ कैनेडी काफी यंग थे, काफी अच्छे दिखते थे, तो उसको पसंद किया एज कंपेयर टू ये जो बूढ़े हो चुके थे बट एक्सपीरियंस था इनके पास। बूढ़े लोगों की एक्टिविटी उतनी कम हो जाती है भाई, हर चीज में एक्टिविटी कम हो जाती है, ठीक है, ब्रेन भी थोड़ा स्लो काम करने लगता है, फिजिकल एक्टिविटीज भी कम होती है, तो वो उतने ज्यादा जो है एक्टिव नहीं दिखे फिजिकली, जबकि रिचर्ड निक्सन जो है, रिचर्ड निक्सन तो हार गए इसी वजह से। और जो जॉन एफ कैनेडी है अपने यंग लुक के कारण, अपनी एक्टिविटी के कारण, हमेशा अलर्ट रहने के कारण, वॉइस के कारण, ये सब चीजों के कारण जो है क्या हो गए, जीत गए। ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको एक प्रेसिडेंट चुनना हो तो आप किसको चुनोगे? एक बूढ़े आदमी को चूज करोगे जो कि काफी ज्यादा थका हुआ है, जिसके चेहरे से थकान दिखती है, या आप एक यंग पीपल को चूज करोगे जो काफी अच्छा दिखता है और काफी एक्टिव रहता है, तो वो क्या करेगा? ऑब्वियस सी बात है आप ज्यादा यंग को चूज करोगे क्योंकि वो फैसले भी जल्दी ले सकता है, ठीक है, अच्छा काम भी कर सकता है, एक्सपीरियंस से पढ़ा लिखा ज्यादा है। The election result revealed the power of television to sway public opinion in 20th century. TV has become a potent medium for the people to establish the social and political image and credentials. आज के डेट में जिस तरीके से सोशल मीडिया हो गया है ना नेताओं के लिए, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, अपना इमेज अगर आपको क्रिएट करना है पॉलिटिक्स में तो आपको लोगों तक अपनी फोटो, अपनी आवाज पहुंचानी पड़ेगी। तो उस समय व्हाट्सएप वगैरह, इंस्टाग्राम वगैरह तो नहीं था, तो उस समय अपने आप को पॉलिटिक्स में स्टैब्लिश करने का सबसे बढ़िया मीडियम जो था वो टेलीविजन ही था। आज के डेट में तो बहुत सारे न्यूज़पेपर हैं, कोई प्रोग्राम करा दो आप, अपना नाम हो जाएगा, बैनर लगवा दो, सोशल मीडिया में एक्टिव हो जाओ, कुछ अच्छे अच्छे काम करो, लोग आपको जानने लगेंगे। But TV has also shown that it is not enough for a person to be politically and socially capable. He or she must also look more photogenic and the, uh, presentable. सिर्फ टेलीविजन में अच्छा डिबेट करने से कोई आदमी जीत जाएगा ऐसा कोई जरूरी नहीं है, साथ ही साथ आपको अच्छा दिखना भी पड़ेगा और आपका फोटो अच्छा आना चाहिए, फोटोजेनिक होना चाहिए। कई लोग जो होते हैं उनका चेहरा तो अच्छा होता है लेकिन वो फोटोजेनिक नहीं होते हैं। तो इसीलिए बोल रहा है कि प्रेसिडेंट का है, कोई भी प्रेसिडेंट का हो, प्राइम मिनिस्टर का हो, कहीं का भी इलेक्शन हो, आपको बोलने तो अच्छे से आना चाहिए टेलीविजन में, साथ ही साथ आपका चेहरा भी फोटोजेनिक होना चाहिए और प्रेजेंटेबल होना चाहिए। लोगों के सामने अपने आप को प्रेजेंट कैसे करते हो ये भी होना चाहिए।
ये एक पिक्चर है जो कि दिखा रहा है, देखो a middle class family watching Nixon Kennedy presidential debate on TV in their living room. उस समय के अमेरिका का बात है 1960 में किस तरीके से एक मिडिल क्लास फैमिली जो है अपने आप मतलब अपने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में डिबेट को लोगों का जो है सुन रही है जॉन एफ़ कैनेडी और रिचर्ड निक्सन के। चलो, आगे बढ़ते हैं, एक पैराग्राफ और देखते हैं। While TV and radio broadcasting was done by private companies in America, it was controlled by the government in Europe. जहाँ पर टीवी और रेडियो को कंट्रोल करने की बात है, अमेरिका में इसको कंट्रोल कर रहे थे कैपिटलिस्टिक। कैपिटलिस्टिक मतलब जिनके पास पैसे है, बड़े-बड़े लोग। वहीं पर यूरोप में इसको कंट्रोल कर रहा था गवर्नमेंट, ठीक है। India and other countries in Britain the government establishes the British British Broadcasting Corporation in 1926। अब देखो उस समय जब ये टेलीविजन आया था तो हम इंडिपेंडेंट तो हुए नहीं थे 1920 1930 के आसपास, तो हमारे यहाँ जो है ब्रिटिशर्स रूल करते थे। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया था उस समय 1926 में, मतलब जहां-जहां पर उन्होंने अपनी कॉलोनी स्टैब्लिश की थी ऑलमोस्ट हर जगह, आजकल पूरे वर्ल्ड में जितनी भी कंट्रीज हैं, यूनाइटेड नेशन में लगभग लगभग 193 कंट्रीज हैं, ठीक है, सब कंट्रीज में ऑलमोस्ट जो है ये जो ब्रिटिश ब्रॉडकास्ट कॉर्पोरेशन है ना, बीबीसी जिसको बोलते हैं, इसका न्यूज चैनल चलता है। हमारे इंडिया में भी बीबीसी का न्यूज चैनल चलता है, पाकिस्तान में भी चलता है, चाइना में खैर अभी बंद कर दिया गया है, वहां के गवर्नमेंट ने उसको बैन कर दिया है, जापान में है, सब जगह जो है ये बीबीसी का न्यूज चैनल जो है स्टैब्लिश है, जो कि 1926 में स्टार्ट हुआ था। Its operational expenses were borne out, uh, borne out of the taxes collected from radio and TV subscriber. और इसके जो खर्चे जो होते थे, ये खर्चे कैसे मेंटेन करते थे? जैसे आज के डेट में आप रिचार्ज कराते हो ना टीवी में, आपको कौन-कौन सा न्यूज चैनल चाहिए, आप, आज आपके पास ऑप्शन है, आपको स्टार प्लस चाहिए, जी न्यूज चाहिए, कौन सा चाहिए, उसके हिसाब से आप पैसा पे करते हो। उस समय इसके लिए उनको टैक्स मिलता था, टैक्स देते थे लोग टेलीविजन देखने के लिए। In 1950, private companies were allowed to enter the field of broadcasting in Britain. पहले तो ब्रिटेन में 1920 के आसपास सिर्फ गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी, लेकिन 1950 के बाद प्राइवेट कंपनीज को भी बोल दिया गया कि हाँ भाई आप भी अलाउड हो, आप अपना टेलीविजन चैनल स्टेशन स्टैब्लिश कर सकते हो, हर चीज कर सकते हो। In India too, government's monopoly over broadcasting continued until the 1990s, with Akashvani being the sole broadcaster, after which private channels were granted permission to broadcast. जिस तरीके से यूरोप में पहले जो है सिर्फ और सिर्फ जो है गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी न्यूज चैनल्स को, चाहे वो टेलीविजन हो चाहे रेडियो हो, उसी तरीके से इंडिया में टीवी का कंट्रोल पहले गवर्नमेंट करती थी दूरदर्शन के थ्रू। आप लोगों ने अगर आज के डेट में तो बहुत सारे न्यूज चैनल हैं, आप जिस सदी में पैदा हुए हो वहां पर बहुत सारे न्यूज चैनल आ चुके थे। जब हम लोग छोटे थे तो उस समय सिर्फ एक ही न्यूज चैनल आता था, दूरदर्शन, और शनिवार को और रविवार को, सॉरी संडे को चार बजे मूवी देता था एक, ठीक उस समय की बात है।
तो 1990s तक सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही न्यूज़ चैनल चलता था या एक ही टीवी चैनल चलता था जिसका नाम है आकाशवाणी दूरदर्शन जो है चलता था। फिर बाद में आते आते 1990 के आसपास जो है गवर्नमेंट ने प्राइवेट कंपनीज़ को अलाउड किया। फिर इसके बाद छोटे छोटे जी जी कंपनी हो गए, स्टार कंपनी हो गए, ये सब अपना न्यूज़ चैनल न्यूज़ 24 आज तक ये सारी जो है कंपनीज़ जो है न्यूज़ चैनल अपना स्टार्ट करने लगी, ठीक है? As the number of television sets grew across the world, there was a corresponding fall in the number of cinema theaters screenplay film. By the decades of 1960, 5.2 crore Americans homes had television, the number increasing to 28.5 by 2006. देखो जैसे जैसे टेलीविज़न आते गया लोगों ने अब मूवी जाना कम कर दिया। एक एग्जांपल है देखो जैसे 1960s के डिकेड्स में अमेरिका में 5.2 करोड़ लोगों के यहाँ घर टीवी था। लेकिन 2006 तक आते आते ये 28.5 करोड़ लोगों तक जो है बढ़ चुका है मतलब छह ऑलमोस्ट छह गुना। ठीक है? In India Akashvani began TV broadcasting in 1965 by 2007 around 2 crore Indian household had TV. During the period, many improvements took in place in technique and broadcasting, antenna, cable, satellite box set, etc. उसी तरीके से इंडिया में भी स्टार्टिंग में जो 1965 में जो बहुत कम लोगों के यहाँ न्यूज़ चैनल टेलीविज़न था, क्योंकि उसके लिए अलग से एंटीना होना पड़ता था, एंटीना का सेटअप करो, दुनिया भर का टेंशन था। लेकिन 2006 अभी तो खैर 2022 में ऑलमोस्ट हर घर में जो है टेलीविज़न है, ठीक है? हर घर में आपको टेलीविज़न जो है देखने को जो है मिल जाएगा। तो इस तरीके से जो है, किस तरीके से हमने देखा कि टेलीविज़न जो है लोगों को इम्पैक्ट जो है करती है, ठीक है? चलो। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा एक पैराग्राफ और देख लेते हैं। In 1975, only a few cities in India had television with the daily broadcast limited to few hours of news bulletin and other programs. 1975 में जो है कुछ ही सिटीज़ ऐसे होते थे जहाँ पर डेली टेलीविज़न चैनल जो है चलते थे और प्रोग्राम्स वगैरह आते थे। National broadcasting began in 1982 with Doordarshan being the monopoly TV channel. Its primary objective was to bring about the social changes through its program और national integration, agriculture, literacy, education, health and social welfare. 1982 में जो है दूरदर्शन स्टार्ट हुआ, जिसकी मोनोपोली थी टीवी चैनल में। इस चैनल का प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या था कि सोसाइटी में किस तरीके से चेंज हो रहा है, लोगों को एक साथ कैसे रखा जा सकता है, एग्रीकल्चर, एजुकेशन, लिटरेसी, हेल्थ, इन सब टॉपिक्स पर जो है प्रोग्राम जो है उस समय आते थे। At the same time it broadcast entertainment series such as Hum Log, Buniyaad to foster the sense of nationalism of the unity and diversity among the people. और लोगों को इंडिया जानते हो इतनी बड़ी कंट्री है, डाइवर्सिटी तो बहुत ज़्यादा है, तो उस डाइवर्सिटी को यूनिटी में लाने के लिए बहुत सारे चैनल चल, बहुत सारे प्रोग्राम चलते थे, जैसे हम लोग, बुनियाद, जिससे लोगों के अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग जो है आए। साथ ही साथ Doordarshan also broadcast epics from the Hindu Purans such as Ramayana, Mahabharata based on the Hindu Purans. Hindu Purana पर बेस्ड जो रामायण और महाभारत ये भी प्ले होते थे। अभी अभी ये जो कोरोना का लॉकडाउन हुआ था ना, उस समय भी रामायण जो है दूरदर्शन में चलाया गया था या अदर चैनल्स में चलाया गया था, जिसकी जो व्यूअरशिप थी वो रिकॉर्ड तोड़ थी। सबसे ज़्यादा रामायण महाभारत उस समय जो है लोगों का देखा गया था, क्योंकि सब लॉकडाउन में थे, घर में थे। These epics attracted a viewership of the lakhs of the people who would remain glued to television sets when the episode were broadcast. These serial establishes global viewership record. और ये जो न्यूज़ चैनल जो चल ये ये जो दूरदर्शन के थ्रू ये रामायण महाभारत के एपिसोड जब भी आते थे, उस समय लोग जो है बहुत ज़्यादा लोग टेलीविज़न को देखते थे और पूरे ग्लोबल व्यूअरशिप का रिकॉर्ड भी जो है सबसे ज़्यादा इसी के पास है, रामायण और महाभारत के पास। सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला एपिसोड या सबसे देखा जाने वाला कोई प्रोग्राम जो है वो रामायण और महाभारत है, क्योंकि ये लोगों का एक इमोशन है, जुड़ा हुआ है, ठीक है। जब ये एपिसोड आता था, लोग अपने चप लिटरली अपने चप्पल उतार कर जो है बैठते थे, प्रणाम करते थे टीवी को, इस तरीके का सिनेरियो उस समय जो है चलता था। आप सोच सकते होंगे कि टीवी का इम्पैक्ट कितना होता है। देखो, मेरे पढ़ाने का पर्पस सिर्फ़ सिलेबस कंप्लीट नहीं करना है, आपके माइंड को जो है अलग-अलग डाइवर्सिटी के साथ जो है सोचने के लिए ओपन करना है। आप कभी भी सोशल को एज अ बोरिंग सब्जेक्ट इसलिए आपको बोर लगता है क्योंकि आप इसको सिर्फ़ रटते हो और पढ़ते हो। कभी इस पर सोचा करो, जैसे मेरा वीडियो देखने के बाद आप इसको सोचा करो कि सर ने इसके बारे में ऐसा बताया तो उस समय क्या सिचुएशन रहा होगा। जब आप सोचोगे तब आपको इंटरेस्ट आएगा और ये बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है, ठीक है। सो इस वीडियो में यहीं तक देखेंगे, अगले वीडियो में स्टार्ट करेंगे हम लोग यहाँ से नेक्स्ट नेक्स्ट पैराग्राफ से जो है पढ़ना चालू करेंगे।